Hi everyone, it's me Hamza and you are watching HT Reacts. Welcome back to the channel. कैसे हैं आप सब? ठीक ठाक हैं जी? उम्मीद करता हूँ अच्छे होंगे, खैर खैरियत से होंगे, एंजॉय कर रहे होंगे। और आज हम एक वीडियो देखने वाले हैं जिसका टाइटल कुछ ऐसे है कि मैंने ट्रांसलेट किया, मैं थंबनेल से अट्रैक्ट होके आया था वीडियो पे, लेकिन जब मैंने टाइटल ट्रांसलेट किया तो वही कुछ ऐसे है कि काँप उठे भारत के कट्टर मौलाना, कट्टर यानी एक्सट्रीमिस्ट, शिद्दत पसंद मौलाना,हज़ारों मुसलमानों की घर वापसी। ओके, घर वापसी वाला सीन है तो देखना पड़ेगा, हज़ारों की तादाद में हो रही है तो क्या सीन है, तो आइए देखते हैं जी। और अगर घर वापसी हो रही है तो फिर मेरा ख्याल है कि पर्सनल चॉइस है, मैं कोई कमेंट नहीं करूँगा इस पर। तो देखते हैं जी, शुरू करते हैं। 3 2 1 एंड
ए, बोलने दे, बोलने दे, तकलीफ हुआ है बेचारे को, बोल बोल।
भाई चलो भाई।
आंधियों से कह दो, इन तूफानों से कह दो,
ये इसने गेटअप क्या किया रहा है?
ठीक है,
इन बदअकीदों से कह दो, इन जालिमों से कह दो,
ठीक है,
उंगली देखो,
ठीक है,
बच्चियां चाहिए कुर्बान, जवान चाहिए कुर्बान, आसिफा चाहिए तो कुर्बान, आयशा चाहिए तो कुर्बान, हबीबा चाहिए तो कुर्बान।
हैं
ठीक है, समझ गया।
खुद नहीं होगा कुर्बान।
हम डरेंगे नहीं, क्योंकि हमारा यकीन है कि जब तक भारत में फातिमा ज़हरा का खानदान रहेगा, भारत में मुसलमान रहेगा।
इतना ऊंचा बोल रहा है।
अच्छा, हमको सिखा रिया है।
ओके, ये कहना चाह रहा है कि भाई एक भी मुसलमान होगा तो इस्लाम रहेगा। <laughs> ऐसी बातें क्यों कर रहे हो चचा, इंस्टिगेट कर रहे हो अवाम को, कम्युनल कुछ करवाना चाहते हो क्या?
क्या भारत हिंदू राष्ट्र बनेगा या फिर बनने जा रहा है? यह सवाल इसलिए क्योंकि पिछले कुछ दिनों से देश में हिंदू राष्ट्र को लेकर काफी गहमा-गहमी देखने को मिल रही है।
बनने तो जा रहे, मांग बढ़ती जा रही है।
कुछ लोग भारत को हिंदू राष्ट्र बनाने की बात कर रहे हैं, तो ये बात मैं दावे से कहता हूं कि हिंदुस्तान कभी भी हिंदू राष्ट्र नहीं बन सकता है।
एक तरफ सनातन संस्कृति को पुनर्स्थापित करने के प्रयास किए जा रहे हैं तो दूसरी तरफ कट्टरपंथी वर्ग बौखलाया हुआ है और इसका सबसे बड़ा कारण है हिंदुओं की एकजुटता।
क्यों भाई, पहले भी तो था।
बागेश्वर धाम सरकार के महंत श्री धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री जी पर मिशनरियों द्वारा प्रायोजित हमला किए जाने के बाद शास्त्री जी और ज्यादा मुखर हो गए हैं।
आज के बाद अब अंधविश्वासी कहना बंद कर देना, वरना नंगा कर दिया जाएगा।
और जब से उन्होंने अपने दरबार से हिंदू राष्ट्र बनाने की हुंकार भरी है, तब से कट्टरपंथी मौलाना और सेकुलर गैंग काफी घबराया घबराया सा नजर आ रहा है।
तुम मेरा साथ दो, हम हिंदू राष्ट्र बनाएंगे।
अभी यह जलन शांत भी नहीं हुई थी कि यूपी सरकार ने कुछ ऐसा ऐलान कर दिया है जिससे न केवल मौलानाओं बल्कि सेकुलर गैंग की भी रातों की नींद गायब हो गई है।
मुगल वो खत्म किया है टेक्स्ट बुक में से, है ना?
हर तरफ हिंदू राष्ट्र की धमक दिखाई दे रही है। तो दोस्तों, क्या भारत वाकई हिंदू राष्ट्र होने जा रहा है?
अच्छा, या पहले भी तो है।
क्या वाकई मुसलमान हिंदू धर्म को अपना रहे हैं?
आखिर क्यों धीरेन्द्र जी महाराज से कट्टरपंथी चिढ़े हुए हैं? यूपी सरकार ने ऐसा क्या किया है जिससे सेकुलर गैंग में हाय तौबा मची हुई है? यह सब जानने के लिए बने रहिए हमारे साथ वीडियो के अंत तक और कमेंट में जय श्री राम जरूर लिखें। नमस्कार, स्वागत है आप सभी का दी साइंटिफिक हिंदू पर और मैं हूं आपके साथ आपका दोस्त धीरेन्द्र। आजकल भारत देश में हिंदू धर्म का पुनर्स्थापन हो रहा है, हिंदुओं में नई चेतना का संचार हो रहा है। बीते कुछ महीनों से पूरे देश का हिंदू एकजुट हो रहा है और वह सीना तान के कह रहा है कि हम तब तक नहीं रुकेंगे जब तक यह भारत देश हिंदू राष्ट्र नहीं बन जाता।
मेजोरिटी में आराम से असेंबली से बिल पास हो जाएगा।
बागेश्वर धाम के महंत पंडित धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री जी ने अकेले ही ऐसी क्रांति ला दी है जिससे पूरे देश में सेकुलरिज्म के नाम पर हो रहे तुष्टिकरण का झोपड़ा उड़ता दिखाई दे रहा है।
इसमें कोई एग्रेशन लाने वाला तो सीन ही नहीं है। हुकूमत चाहे आज कर सकती है।
एक समय था जब हिंदू जातियों में बटा हुआ था, परंतु आजकल जिसे देखो वही कह रहा है मैं कट्टर सनातनी हूं। हिंदू राष्ट्र की यह लहर ऐसी है जिसमें न केवल हिंदू बल्कि मुसलमानों का भी एक धड़ा तेजी के साथ प्रभावित हो रहा है।
कि हिंदू राष्ट्र में मुस्लिम समाज का स्थान क्या और कहाँ रहेगा गुरुजी?
जिनके पूर्वजों ने कुछ समय पहले लालच, दबाव या अत्याचार के कारण हिंदू धर्म को छोड़कर मुस्लिम धर्म अपना लिया था, वह सब अब घर वापसी का रास्ता ढूंढ रहे हैं। जगह जगह से हर रोज ऐसी खबरें आ रही हैं कि मुसलमान सामूहिक रूप से हिंदू धर्म को अपना रहे हैं। यह सब देखकर पूरे देश का कट्टरपंथी वर्ग और मुस्लिम मौलाना इस कदर परेशान हो गए हैं कि उनकी रातों की नींद उड़ी हुई है।
सामूहिक मतलब ग्रुप में।
बेचारों का खाना गले के नीचे नहीं उतर रहा है, यदि उतर भी रहा है तो पच नहीं रहा है। पिछवाड़े में इस कदर आग लगी है कि उसका धुआं सोशल मीडिया पर छाया हुआ है।
तेरे को कब पता चला ये इस्लामी आतंकवाद है?
अहले सुन्नत research सेंटर।
क्या अस्सी साल पहले? अस्सी साल से मालूम है इस्लामी आतंकवाद है। इस्लाम अस्सी साल से है क्या?
सुनने में आ भी आ रहा है कि पूरे देश में बरनौल का स्टॉक कम पड़ गया है और ये सब हो रहा है केवल एक शख्सियत की वजह से जिनका नाम है श्री धीरेन्द्र कृष्ण शास्त्री।
शास्त्री साहब की वीडियो हमने देखी थी, बागेश्वर धाम सरकार के मतलब वीडियो हमने देखी, तो उसमें एक वीडियो थी, थी कि एक औरत जो थी वो सनातन में वापसी कर रही थी, घर वापसी कर रही थी, और दूसरा हमने वीडियो देखा था कि इन्होंने नारा लगाया था कि हिंदू राष्ट्र बनाया जाए। तो मैं ये समझता हूँ, देखें, मेजॉरिटी इज़ अथॉरिटी। पाकिस्तान में जब पाकिस्तान को पहले तो सिर्फ पाकिस्तान था, ममलिकत पाकिस्तान कहा जाता था, फिर इसका नाम किया गया इस्लामिक जमहूरिया पाकिस्तान, यानी पीपल रिपब्लिक से इसे इस्लामिक रिपब्लिक में जब बनाया गया, कन्वर्ट किया गया, वो उसका रेफरेंस ये दिया गया क्योंकि जनाब यहाँ पे 98% मेजोरिटी जो है वो मुस्लिम्स की है। तो ओके, अब इंडिया में अराउंड 70% मेजोरिटी हिंदूज़ की है।
और अगर उसमें सिख, जैन, बुद्धिस्ट वो भी मिला लिए जाएँ तो 80 परसेंट मेजोरिटी जो है वो नॉन मुस्लिम्स की है। तो जब 80 परसेंट पॉपुलेशन नॉन मुस्लिम है और वो सब मिलके एक ही बात कहते हैं कि हमने इसको हिंदू राष्ट्र बनाना है, तो आप और मैं और ये जो कट्टर मौलानाज हैं इनको कोई हक नहीं बनता ऑब्जेक्शन करने का, क्योंकि जनाब असेंबली में बिल आएगा, मेरे ख्याल में दो तिहाई की या पूरी असेंबली से ही एक्सेप्ट हो जाएगा, फिर आप किस बात का रोला डाल रहे हैं, ठीक है। इट मीन के जो रेस्ट ऑफ द कंट्री है वो आपके सेकुलर वाले आइडिया के साथ नहीं चल सकती, तो आप क्या उस पर एहतजाज करेंगे? तो पर्सनली मेरा ये बिलीफ है कि हिंदू राष्ट्र बनने से जो है ना कोई कोई किसी को ख़तरा नहीं होगा, मैं ये समझता हूँ। क्योंकि देखें जी, अगर आप सनातन के कोर बिलीफ्स देखें, वो ये कहते हैं कि इंसान और इंसान की जान की और चाहे जानवर भी है उसकी जान की भी कदर करनी है। तो हम देखते हैं जब कम्युनल वार होता है और हम ये कहते हैं जी फ़लाँ इतने मुसलमान मर गए, इतने मुसलमान मर गए, लेकिन तस्वीर का दूसरा रुख नहीं दिखाया जाता कि मुसलमानों के हाथों कितने जो हैं वो हिंदू जो है वो मारा जाते हैं। क्योंकि जब वार होता है तो फिर कोई पूछ के हमला नहीं हो रहा होता, वो फिर एक आप कह लें इम्पल्सिव बिहेवियर होता है, इंसानी नेचर है और एक दूसरे को सब मार धाड़ शुरू कर देते हैं। अभी हमने ये भी देखा जैसे रामनवमी पे पाकिस्तान में बार बार न्यूज़ चलाई जा रही थी जी मुसलमानों के घरों पे हमला हो गया, मस्जिदों पे हमला हो गया। तो मैंने अपने सब्सक्राइबर से कमेंट सेक्शन जो यूज़ करते हैं या फिर डीएम पे मेरे साथ जो है ना इंस्टा पे राब्ते में है, मैंने उनसे पूछा भाई ये क्या सीन है, यहाँ पे इस तरह न्यूज़ चलाई जा रही है, यानी प्रोपेगेंडा फैलाया जा रहा है। तो उन्होंने मुझे पूरे विद वीडियोस प्रूफ भेजा कि नहीं भाई ऐसे ऐसे हुआ था कि मस्जिद से लाउड स्पीकर से जो रामनवमी का एक रामनवमी का एक जुलूस जा रहा था उस पर जुमले कसे गए, फिर पत्थरबाजी की गई और फिर मंदिर के ऊपर पथराव करके मंदिर को आग लगाने की और जो कुछ हिंदू घर थे उनको जलाने की कोशिश की गई, तब रिटेलिएशन हुई। और आपको पता है फिर जब रिटेलिएशन होती है तो फिर लाजमी नहीं है कि जितना आप कर रहे हैं उतना ही जवाब आएगा। फिर तो वो तो कहते हैं ना आग लगती है तो आग किस पूछ के नहीं लगती कहाँ लग रही है, फिर सबको ही लगती है। तो ये जो मौलाना हज़रात हैं ना जो कि एक अलग ही व्यू लेके चलती हैं कि जनाब फ़लाना बंदा अगर आ, कोई कोई हिंदू या क्रिश्चियन मुसलमान होता है तो ओके, कोई मुसलमान अगर वापस से हिंदू हो रहा है या जो कल एक हिंदू कल मुसलमान हुआ और आज कुछ देखने के बाद उसने कहा मैं वापस मैं अपने मज़हब जा रहा हूँ, तो उस पर इतना इम्पल्सिव बिहेवियर आना ये समझ से बाहर है। देखें ऐसा नहीं होगा कि मीठा मीठा हप हप कड़वा कड़वा थू थू, ये नहीं होगा।
आप एक मुल्क में रहते हैं, आपको उसके आइन के हिसाब से चलना पड़ेगा। और आइन अगर कहता है कि हिंदू राष्ट्र है तो है, आइन अगर कहता है सेकुलर है तो है। ये आइन बनाने वालों ने डिसाइड करना है ना। मौलाना हजरात अपने मिंबर पे बैठ के सिर्फ दीनी बातें करें, लोगों को बताएं नमाज कैसे पढ़नी है, कुरान कैसे पढ़ना है। ये सियासत करना छोड़ दें मिंबर से बैठ के। मेरा ये मशवरा है इनको, अगर कोई देख रहा है, अगर कोई ए, उन तक पहुँचा दे हमारी बात। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। इस बारे में आप क्या कहेंगे कमेंट सेक्शन में बताइएगा। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। See you guys.